मैंने सभी साथकों का एक संदेश बापू को दिया कि बापू बहुत हो गया आप यह अत्याचार हम पर अच्छा नहीं लगड़ा आप अपक्रिप्या कुछ से अपकुछ संकल्प करें या बहर आएंगा या हमें कोई रास्ता दिखाएं क्योंकि गुरू ही तो रास्ता मैं साथकों को बता दूंगी कि आप खुश हैं लेकिन हमें क्योंकि आप ससंग नहीं दे रहे हैं इसलिए हम खुश नहीं हैं तो बापू बोले अरे ससंग जो दिया है पहले वो तो पचा लो और कहा कि ये वक्त भी बीच जाएगा सयम रखो थोड़ा सयम रखने से तुम् मैं यह कुश दूबहा हैं तो मेरे साथक मुझे बहुत प्रेखन करते हैं मैं भी अपने साथकों को बहुत प्रेम करता हूँ और हमारे और हमारे साथकों के बीच में कोई आई नहीं सकता चाहcilी कोई आmp अरोप लगाने को अफवाएंूड गोडाे यह सब ये बुनियाद अपने आप धूल धूला के चला जाएगा पानी का बुलबुला के भी टिका है जादा या रोब भी ऐसे ही हैं पानी के बुलबुले की तरह हैं बहुत जल्दी फूट के गायब हो जाएगे यह वक्त आएगा अच्छा इसलिए सयम रखो अपना मंत्र का जाप रखो अपना जो भी सेवा का रहे हैं वो करते रहो मन ध्यान भजन अपना करते रहो और वो वक्त अच्छा आएगा जल्दी मिलेंगे चिंता की पुझे बापु जी ने कोई समय सीमा बताए कि पुझे बापु जी कब तक बाहर आ जाएंगे एक सवाल मैंने भी पूछा बापु मुस्क अब हम सब साधक मिल के आखरें और जेल से बाहर आजाएं तो बापु मुस्कुराएं भोले के सयम रखो सब काम धीरे-धीरे होता है और मैं क्यों संकल्प करूं डॉक्टर लभी अपना इलाज खुझ करता है भला